Hello friends, welcome back to Prabha Law Classes. आज हम डिस्कस करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन का एक टॉपिक आर्टिकल 19 और लास्ट में हम सीखेंगे आर्टिकल 19 के ऑल क्लॉज को लर्न करने की ट्रिक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारे भारतीय संविधान में हमें छह प्रकार के फंडामेंटल राइट यानी मूल अधिकार दिए गए हैं, जिसमें से एक fundamental right right to freedom यानी कि स्वतंत्रता का अधिकार भी है। राइट टू फ्रीडम के अंदर फर्स्ट आर्टिकल जो आपका हमारा आता है आर्टिकल 19। आर्टिकल 19 में छह टाइप्स के राइट दिए गए हैं जो कि पहले सेवन थे। पहले हम एक ओवरव्यू ले लेते हैं आर्टिकल 19 क्लॉज 1 का, उसके बाद आर्टिकल 19 क्लॉज 1 के जो हमारे राइट हैं इसको हम सीक्वेंसेस से कैसे लर्न कर सकते हैं उसकी हम ट्रिक सीखेंगे। According to article 19, protection of certain rights regarding freedom of speech यानी वाक स्वतंत्रता आदि विषयक कुछ अधिकारों का संरक्षण। Clause 1 provides that all citizens shall have the right to freedom of speech and expression, वाक और अभिव्यक्ति का अधिकार। B, to assemble peaceable and without arms, शांतिपूर्वक और निरायुध सम्मेलन करने का अधिकार। टू फॉर्म एसोसिएशंस और यूनियंस, संगम या संघ बनाने का अधिकार। और 2011 में 97 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू कोऑपरेटिव सोसाइटीज बनाने का राइट्स भी प्रोवाइड कराया गया। But now it struck down by the Supreme Court in the case of Union of India versus Rajendra Shah. Union of India versus Rajendra Shah के केस में जो 97 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है उसको स्ट्रक डाउन कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। 97 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट 9 बी ऐड किया गया था, जिसे अब पार्टली अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया गया है by the Supreme Court. Next है to move freely throughout the territory of India. Bharat के राज्य क्षेत्र में, समस्त राज्य क्षेत्र में आबाद संचरण का अधिकार। आबाद यानी कि आप भारत के किसी भी राज्य क्षेत्र में फ्रीली ट्रेवल कर सकते हैं, वहां घूम सकते हैं। Next, to reside and settle in any part of the territory of India, यानी भारत के राज्य क्षेत्र के किसी भी भाग में निवास करने और बस जाने की स्वतंत्रता। रिसाइड मीन्स निवास और सेटल मीन्स बसना। भारत के नागरिक को भारत में कहीं भी निवास करने या वहां पर बस जाने का अधिकार है।
नेक्स्ट है आपका 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज एफ, जिसे ओमिट कर दिया गया है by forty fourth constitutional amendment act 1978। अब यह फंडामेंटल राइट नहीं है, बल्कि it was our fundamental right before 44th amendment, but now it is our constitutional right in Article 300A, right of property. पहले ये हमारे फंडामेंटल का ही पार्ट होता था 19(1)(f में, पर 44वें संविधान संशोधन के द्वारा इसे फंडामेंटल राइट से हटा दिया गया और इसे हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बना दिया गया और इसे आर्टिकल थर्टी, आर्टिकल 300A में अलग से राइट ऑफ प्रॉपर्टी यानी संपत्ति का अधिकार बना दिया गया। नेक्स्ट है आपका टू प्रैक्टिस एनी प्रोफेशन और to carry on any occupation, trade और बिजनेस। भारत में कहीं भी आप अपना बिजनेस चला सकते हैं, कहीं प्रैक्टिस में आ सकते हैं, कोई भी प्रोफेशन आप फॉलो कर सकते हैं, अ, कोई आप ट्रेड कर सकते हैं, बिजनेस जो आप चाहें वही आप वहाँ पर क्या कर सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, कोई ऑक्यूपेशंस फॉलो कर सकते हैं या कोई प्रोफेशंस में आप आ सकते हैं। अब हम आते हैं हमारे लेक्चर के मेन पार्ट पे, जो हमारे लेक्चर का मेन पर्पस है आपको एक ट्रिक के थ्रू आर्टिकल 19 के सारे क्लॉज बाय सीक्वेंस लर्न कराना। देखिए, जब आपके पास freedome of speech and expression होगा, यानी कि जब आप अपनी बातों को स्वतंत्रता पूर्वक एक्सप्रेस कर पाओगे किसी दूसरों के सामने, तो वहां लोग क्या होने शुरू हो जाएंगे, असेंबल, लोगों की असेंबली बनेगी। उसके बाद freedome of speech यानी कि आपने अपने व्यूज एक्सप्रेस कर दिए, उसके बाद लोग असेंबल हुए। उसके बाद जब असेंबल होंगे तो असेंबल होने के बाद क्या बनेगी, एसोसिएशंस बनेंगी और यूनियंस बनेंगी, यानी कि संगम संघ बनेंगे। और जब संगम और संघ बनेंगी तो वो एक जगह तो रहेंगे नहीं, वो क्या करेंगी, मूव करेंगी, मूव करेंगी अदर टेरिटरी। अब जब वो मूव करेंगे तो नॉर्मल सी बात है, जब एक, अ, राज्य क्षेत्र से किसी दूसरे राज्य क्षेत्र में वो मूव करेंगे, वहां पर जाएंगे, विजिट करेंगे, तो वहां पे क्या करेंगे, वो डिसाइड भी करेंगे वहां जा करके। और जब डिसाइड कर गए हैं तो उनका खाना खर्च कैसे चलेगा, तो उसके लिए क्या होंगे, वहां पे वो प्रोफेशन में आएंगे, ऑक्यूपेशन करेंगे, बिजनेस करेंगे।
तो how we learn? Article 19 clause 1 में freedome of speech होगी। freedome of speech होगी तो आर्टिकल 19 क्लॉज 1 बी में असेंबल होंगे लोग। असेंबल होने के बाद 19 वन सी में एसोसिएशंस बनेंगी, यूनियंस बनेंगी। एसोसिएशन यूनियंस बनने के बाद वो यूनियन 19 वन डी में क्या करेंगी, मूव करेंगी, इधर उधर जाएँगी। एसोसिएशन बनी उनका कुछ पर्पस तो होगा ना, मूव करेंगी। उसके बाद जब मूव करेंगी तो वहां पर मूव करने से क्या होगा, वहां पे जाके सेटल भी होंगी, रहेंगी भी, और सेटल होने से कहाँ उन्हें मनी की नीड होगी तो वो क्या करेंगी, वहां पर फिर ऑक्यूपेशन करेंगी, ट्रेड करेंगी और बिजनेस करेंगी। तो ये थी हमारी ट्रिक। आपको आर्टिकल 19 क्लॉज 1 के जितने राइट्स उसमें दिए गए हैं उन्हें सीक्वेंस से लर्न करना। Now thanks for watching, please like, share and subscribe. Video पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। And also press the bell icon for more videos. Okay, bye bye, take care, have a nice day.